Hello and welcome back once again in another session of summaries.
आज हम डिस्कस करेंगे class 10 की First Flight Book से जो chapter no. 7 Glimpses of India है उसके Part 1 A Baker from Goa की समरी। तो देखिए, सबसे पहले एक हल्की सी इंट्रोडक्शन समझते हैं कि जिससे हमें ये आइडिया लग जाए कि ये Baker from Goa में है क्या। A Baker from Goa is a description of the traditional Goan village written by LucioRodrigues, in which the writer tells us about the presence and importance of a baker during old Portuguese days in Goa. तो देखो, हमें बेसिकली यहाँ पर इस चैप्टर में क्या ओवरव्यू दिया गया है कि ये जो A Baker from Goa lesson है, इसमें हमें पुराने जमाने में जो गोवा के विलेजेस में बेकर्स एग्जिस्ट करते थे उनके बारे में डिस्क्राइब किया गया है। अब ये किसने डिस्क्राइब किया है तो आपको यहाँ पर राइटर का नाम भी बताया हुआ है। और इसमें राइटर ने हमें गोवा में पुर्तगीज रूल के दौरान जब पुर्तगाल का राज्य हुआ करता था, शासन हुआ करता था गोवा में, उस वक्त के दौरान बेकर्स की प्रेजेंस मतलब बेकर्स की मौजूदगी कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती थी और क्या इंपॉर्टेंस एक्चुअली हुआ करती थी एक बेकर की गोवा के विलेजेस में, ये आपको इस चैप्टर में बताया गया है। So let's start with a brief description about the chapter. The story begins with the narrator's elders memorizing fondly the time when loaves of bread were very famous during the reign of Portuguese over Goa. तो पुर्तगाल का जब शासन हुआ करता था गोवा में, उस टाइम पीरियड के दौरान जो ब्रेड्स, लोव्स ऑफ ब्रेड मतलब जो डबल रोटियां हैं वो कितनी फेमस हुआ करती थी। इस तरह के सीन को याद करते हुए कौन याद कर रहा है? नरेटर के एल्डर्स। मतलब ये जो कहानी है वो इस प्रकार से शुरू की गई है कि जो नरेटर मतलब हमारे जो राइटर हैं उनके जो बड़े बुजुर्ग हैं वो बड़े ही शौक से, फॉन्डली मतलब होता है शौक से, तो बड़े ही शौक से मेमोराइज यानी कि याद कर रहे हैं कि उस वक्त के टाइम पीरियड को जब डबल रोटियां जो कि ओल्ड पुर्तगाल डेज में एग्जिस्ट किया करती थी वो बहुत ज्यादा फेमस हुआ करती थी, उस टाइम पीरियड को वो याद कर रहे हैं। Bakers, also known as paders, still occupy an important place in the villages of Goa. कि आज के जमाने में भी जो बेकर्स हैं जिन्हें पेडर्स भी कहा जाता है वो आज भी एक इंपॉर्टेंट प्लेस, एक महत्वपूर्ण स्थान है उनका गोवा के विलेजेस में, गांव में। The mixers, moulders and the furnaces are still there for making bread loaves. Double रोटियों को बनाने के लिए हमें जिस मैकेनिज्म की जरूरत पड़ती है, चाहे वो मिक्सर्स हों, चाहे वो मोल्डर्स हों या भट्टियां हों, वो सब आज भी एग्जिस्ट करती हैं। The thud and jingle sound made by a baker with his bamboo stick can still be heard in some parts of the villages. मतलब आज के जमाने में भी, आज भी जो राइटर हैं वो हमें ये कह रहे हैं कि जो झंग झंग सी साउंड बैम्बू स्टिक प्रोड्यूस किया करती थी, जो कि एक बेकर के हाथ में पकड़ी हुई होती थी, वो आज भी कई पार्ट्स में, कई भागों में, विलेजेस के कई भागों में, मतलब हिस्सों में सुनी जा सकती है। The writer tells that the same sound used to wake him up during his childhood days. तो राइटर जो है वो यहाँ पे ये बता रहे हैं कि जो हमारा बचपन हुआ करता था, मतलब जब वो छोटे बच्चे हुआ करते थे, उस वक्त यही जो थर्ड एंड जिंगल की आवाज हुआ करती थी, यही जो झंग झंग साउंड हुआ करती थी, वो उन्हें उनके बचपन के दौरान सुबह नींद से उठाया करती थी। दी नरेटर फर्दर नरेट्स, अब जो यहाँ पर राइटर हैं वो हमें और फर्दर क्या बता रहे हैं, that the baker visited twice a day, कि वो दिन में दो बार विजिट किया करते थे, आते होते थे। His one day sorry one hand supported the basket on his head, तो एक हाथ से उन्होंने अपनी टोकरी जो है जिसमें ब्रेड्स हुआ करती थी, लोव्स हुआ करती थी, वो अपने सिर पर पकड़ी हुई होती थी। And the other one carried the bamboo stick, और दूसरे हाथ में बैम्बू स्टिक हुआ करती थी। और बैम्बू स्टिक से वो क्या करते थे वो हमें यहाँ पर ऑलरेडी बता दिया गया है कि वो बैम्बू स्टिक को ग्राउंड पर मारकर ये, ये थर्ड एंड जिंगल की साउंड प्रोड्यूस किया करते थे और अपनी एक तरीके से म्यूजिकल एंट्री शो किया करते थे कि हम आ गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, the narrator and his friends would try to peep into his basket but it was the maid servant who collected the loaves, while kids used to look for the bread bangles. अब ब्रेड बैंगल्स क्या हैं वो यहाँ आपको ब्रैकेट में बताया गया है कि it was a specially baked एक स्वीट ब्रेड हुआ करती थी। तो बेसिकली यहाँ आपको क्या बताया गया है कि जो नरेटर और उनके दोस्त या उनके और कजन्स हुआ करते थे वो झांकने की कोशिश किया करते थे, पीप करने की कोशिश किया करते थे उस बेकर की बास्केट में, टोकरी में, लेकिन घर की जो मेड सर्वेंट्स हुआ करती थी वो लोव्स, डबल रोटियां जो हैं वो घर में कलेक्ट कर कर लेकर आया करती थी। जो बच्चे थे वो किस चीज की तलाश करते थे, वो उन गोल ब्रेड बैंगल्स की तलाश किया करते थे जो इस तरह से बैंगल की शेप्स की हुआ करती थी। ठीक है, अब क्या है आपको बता रहे हैं, the accounts were generally settled on monthly basis. अब देखो बेकर आता था, सामान लेकर आता था, लोग खरीदते थे, तो यहाँ पर है कि अगर हम किसी से कुछ खरीदें तो हमें बदले में पेमेंट भी तो करनी पड़ती है ना। तो वो जो अकाउंट्स सेटलमेंट हुआ करती थी वो जनरली मंथली बेसिस पर हुआ करती थी। और अगर आपने लेसन ध्यान से सुना हो तो जो अकाउंट डिटेल्स हुआ करती थी कि किसने कितना परचेज किया है कितना नहीं, वो वॉल पर लिखा जाया करता था। देन अगर हम फर्दर बात करें तो presence of a baker was felt on every occasion. हर दिन त्योहार पर हर उत्सव पर बेकर की प्रेजेंस को महसूस किया जाता था। Marriage gifts were meaningless without the sweet bread bowl. Marriage के जो गिफ्ट्स हैं, शादी विवाह समारोह के जो गिफ्ट्स थे, वो बेबुनियाद माने जाते थे अगर उनमें स्वीट ब्रेड बोल शामिल नहीं होती थी। Bread was must for any party. तो किसी भी पार्टी के लिए, किसी भी फीस्ट या ओकेजन के लिए ब्रेड जरूरी हुआ करती थी। Mother used to prepare sandwiches for the occasion of her daughter's engagement. अपनी बेटी की एंगेजमेंट के दौरान भी एक मदर को जरूरी होता था कि वो सैंडविचेस बनाए, और सैंडविचेस आपको पता है कि ब्रेड के ही बनेंगे। And cakes and bolinas were made for Christmas. और क्रिसमस के फेस्टिवल के दौरान केक्स और बोलिनाज बनाए जाते थे। देखो ये जो पैराग्राफ है ना वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें बेसिकली क्यों एक बेकर की प्रेजेंस हर ओकेजन पर जरूरी होती थी, क्यों विलेजेस में बेकर्स मौजूद होते थे, ये रीजन आपको बता रखा है ओकेजन्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। So this is very very important. Then है earlier the bakers wore a special dress known as kabai, कि पहले जो ब्रोकर्स हुआ करते थे वो एक स्पेसिफिक, एक स्पेशल, एक खास विशेष रूप से एक ड्रेस पहना करते थे जिसे कबाए कहा जाता था। और कबाए क्या था? It was a single piece frock of knee length. मतलब अब फिर से अगर आपको क्वेश्चन आ जाए कि वो क्या स्पेशल ड्रेस थी जो वो पहनते थे, तो आपको यहाँ नम, नाम बता दिया गया है। अगर आपको कोई स्पेसिफिकली ऐसे पूछ लिया जाए कि कबाए को डिस्क्राइब करो, तो आप इस तरह से ये डिस्क्रिप्शन दे सकते हो। बट ड्यूरिंग नरेटर्स चाइल्डहुड, लेकिन जब नरेटर जो राइटर हैं वो जब बचपन में देखा करते थे तो उस वक्त जो बेकर्स थे वो क्या पहनते थे? They used to wear a shirt with half pants. तो वो कैपरीज की फॉर्म में हाफ पैंट्स के साथ शर्ट पहना करते थे। अब देखिए अब आगे आपको क्या बता रहे हैं, bakers and even their servants led a joyful life, खुश मिजाज जिंदगी व्यतीत करते थे because they earned well, as they earned well, क्योंकि उनकी कमाई अच्छी हुआ करती थी। देयर प्लम्प फिजिक या their plump bodies were the proof of their prosperous life. तो उनकी अच्छी खुशहाल जिंदगी का सबूत जो है वो उनकी प्लम्प फिजिक्स या प्लम्प बॉडीज, मतलब उनकी फैट बॉडीज से देखकर पता चलता था कि वो अच्छा खासा कमा रहे हैं, अच्छा खासा खा रहे हैं। तो अगर हम बेसिकली इस चैप्टर को कंक्लूड करें तो हमारे पास कंक्लूजन की फॉर्म में कुछ इस तरह का कंसेप्ट आ सकता है कि यस, बेकिंग जो है वो आज के जमाने में भी इवन इन दी विलेजेस और not even in the villages of Goa, बल्कि मैं तो यहाँ पर कहूंगी आप ये भी मेंशन कर दो कि अपार्ट फ्रॉम गोवा पूरे के पूरे इंडिया में भी, क्योंकि हम भी बेसिकली कंज्यूम कर रहे हैं ना, तो विलेजेस ऑफ गोवा के अलावा बाकी सभी पार्ट्स ऑफ कंट्रीज में भी, कंट्री में भी एक मेन इंपॉर्टेंट प्लेस ऑक्यूपाई करता है बेकिंग का प्रोफेशन। तो मुझे उम्मीद है कि जो समरी आपको प्रोवाइड की गई है वो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही खास खास पॉइंट्स को दिमाग में रखकर ये समरी आपके लिए प्रिपेयर की गई है, ताकि अगर स्मॉल पॉइंट्स, मतलब पॉइंट्स के बेसिस पर भी अगर क्वेश्चन आ जाए तो आपको इजीली ये सब पता हो। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये समरी बहुत ही आसानी से समझ में आ गई होगी।
जुड़े रहिए चैनल के साथ, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है। शेयर कीजिए वीडियोस को, लाइक कीजिए वीडियोस को। Thank you so much for watching and have a nice day.